क्या ड्रॉपर्स आईआईटी का फॉर्म भर सकते हैं? क्या एलिजिबिलिटी रहेगी आईआईटी का फॉर्म भरने के लिए और क्या फीस लगेगी आईआईटी का फॉर्म भरने के लिए? आज की वीडियो में यही हम डिस्कस करेंगे। So let's start. Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is Suman Yadav. सबसे पहला और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल, क्या ड्रॉपर्स फॉर्म भर सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं, हाँ, ड्रॉपर्स बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक साल का ड्रॉप होना चाहिए। इससे ज़्यादा अगर ड्रॉप है तो आप फॉर्म नहीं फिल कर सकते, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो आपने 2023 में अपना ट्वेल्थ कंप्लीट किया है तो 2024 का आप फॉर्म भर सकते हो, नो प्रॉब्लम। और अगर आपने 24 में किया है तब भी भर सकते हो, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आपने 2022 में या उसके पहले आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है तो आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल नहीं हो। ओके, नेक्स्ट क्या क्या eligibility criteria है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपके ट्वेल्थ में कम से कम 60% मार्क्स होने चाहिए अगर आप जनरल से हो, ईडब्ल्यूएस से हो या ओबीसी से हो, आपके कम से कम 60% मार्क्स होने चाहिए। और अगर आप एससी एसटी हो या पीडब्ल्यूडी हो तो आपको 5% की रिलैक्सेशन दी गई है, यानी आपके कम से कम 55% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो, वरना अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, आप मैथ से हो या बायो से हो, दोनों बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म की फीस कितनी लगने वाली है। तो एप्लीकेशन फॉर्म की फी 2000 है for general, OBC and EWS। लेकिन अगर आप एससी या एसटी हो या पीडब्ल्यूडी हो तो आपकी फीस 1000 रुपीज़ लगेगी। और चाहे आप मैथ से हो या बायोलॉजी से हो, एक ही पेपर होता है। पेपर में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी सभी क्वेश्चंस रहेंगे और सभी आपको अटेम्प्ट करने होंगे, चाहे आप मैथ से हो या बायोलॉजी से हो। Okay, so this is all about the video. और भी कोई दिक्कत, कोई परेशानी आती है तो मुझे आप कमेंट में बता सकते हो। और जिसको IAT exam के बारे में डिटेल्स नहीं मालूम है वो मेरी ये वाली वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि आईआईटी एक बहुत अच्छा एग्जाम है, आपको ज़रूर देना चाहिए, ठीक है। तो ये वाली वीडियो में मैंने आपको डिटेल बता रखा है। वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। So this is all about the video. Bye, take care.